Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। सावन सोमवार व्रत 2020 कब से शुरू है, व्रत में पूजा कैसे करें, क्या परहेज करें और सबसे खास सावन सोमवार के चमत्कारी उपाय। जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, पौराणिक शास्त्रों एवं हिंदू धर्म में सावन माह का विशेष महत्व माना जाता है। सावन में श्रवण नक्षत्र तथा सोमवार से भगवान भोलेनाथ का गहरा संबंध माना गया है। स्वयं भगवान शिव ने सनत कुमार से कहा है कि मुझे बारह महीनों में सावन अर्थात श्रावण मास विशेष रूप से प्रिय है। इसी काल में वे श्रीहरि के साथ मिलकर लीला भी करते हैं। श्रावण मास का महात्म्य सुनने अर्थात श्रवण हो जाने के कारण इस माह का नाम श्रावण हुआ। दूसरा कारण यह है कि पूर्णिमा तिथि का श्रवण नक्षत्र से योग होने पर भी इस माह का नाम श्रावण कहलाया। श्रावण मास व श्रवण नक्षत्र के स्वामी चंद्र और चंद्र के स्वामी भगवान शिव अर्थात सावन मास के अधिष्ठाता देवाधिदेव भगवान भोलेनाथ को ही माना गया है। सावन के पूरे महीने में भगवान शिव की पूजा पाठ करने से जप, धर्म, दान इत्यादि करने का विशेष फल प्राप्त होता है। तो आइए जानते हैं 2020 की सावन मास की कुछ मुख्य तिथियों के बारे में। दोस्तों, भारत के उत्तरी राज्यों यानी कि राजस्थान, यूपी, एमपी, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और बिहार के लिए श्रावण मास सोमवार 6 जुलाई 2020 से शुरू होगा और सोमवार 3 अगस्त 2020 को समाप्त होगा। श्रावण सोमवार व्रत हर सोमवार को मनाया जाएगा, यानी कि 6 जुलाई, 13 जुलाई, 20 जुलाई, 27 जुलाई और 3 अगस्त को। दूसरी तरफ भारत के दक्षिणी और पश्चिमी राज्यों यानी कि आंध्र प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक और तमिलनाडु के लिए श्रावण मास मंगलवार 21 जुलाई 2020 से शुरू होगा और बुधवार 19 अगस्त 2020 को समाप्त होगा। श्रावण सोमवार व्रत हर सोमवार यानी कि 27 जुलाई, 3 अगस्त, 10 अगस्त और 17 अगस्त को मनाया जाएगा। आइए जानते हैं भारत के उत्तरी राज्यों में सावन के सोमवार की तारीखें। दोस्तों, भारत के उत्तरी राज्यों में सावन का पहला सोमवार व्रत 6 जुलाई 2020 को पड़ रहा है, दूसरा 13 जुलाई को, तीसरा 20 जुलाई को, चौथा 27 जुलाई को और पांचवा यानी कि आखिरी सोमवार व्रत 3 अगस्त 2020 को मनाया जा रहा है।
दोस्तों, सोमवार के दिन प्रातःकाल उठकर नित्य कर्मों इत्यादि से निवृत्त होकर चौकी पर श्वेत वस्त्र बिछाएं, भगवान शिव की मूर्ति या लिंग की स्थापना करें, शुद्ध जल या गंगा जल से स्नान कराएं, श्वेत चंदन लगाएं, श्वेत पुष्प चढ़ाएं, जैसे कि तगड़ का फूल, धतूरे या मदार का फूल अवश्य चढ़ाएं, धूप दीप दिखाएं, साथ ही साथ हो सके तो भांग या शमी के पत्ते अवश्य चढ़ाएं, भगवान शिव को नैवेद्य अर्पण करें, फल एवं मिष्ठान चढ़ाएं। इसके बाद सोमवार की व्रत कथा अवश्य पढ़ें। आखिरी में आप आरती करने के बाद भगवान शिव से क्षमा याचना अवश्य करें कि आपसे यदि व्रत में कोई भी भूल चूक हो गई हो तो बाबा भोलेनाथ आपको क्षमा करें और आपका व्रत पूर्ण करें। जय बाबा भोलेनाथ। दोस्तों, आइए जानते हैं सावन के सोमवार व्रत में आपको किन बातों से परहेज करना चाहिए। दोस्तों, शिव जी की पूजा के दौरान इन्हें हल्दी नहीं चढ़ाना चाहिए। भगवान शिव साधक माने गए हैं, इसलिए इन्हें रोली का तिलक और सिंदूर का तिलक वर्जित माना जाता है। हो सके तो तुलसी दल ना चढ़ाएं, यानी कि तुलसी के पत्ते शिव जी को नहीं चढ़ाना चाहिए। व्रत के दौरान आपको झूठ, चुगली और निंदा इत्यादि से परहेज करना चाहिए। हो सके तो सात्विक भोजन ग्रहण करें और मांसाहार का आपको त्याग अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, आइए जानते हैं सावन के महीने में किए जाने वाले वे चमत्कारी उपाय जिनको करके आप भी अपनी मनोवांछित इच्छाएं पूर्ण कर सकते हैं। आइए जानते हैं पहले उपाय के बारे में। दोस्तों, यदि किसी जातक के विवाह में विलंब हो रहा हो अथवा किसी प्रकार की अड़चन आ रही हो तो ऐसे व्यक्ति को 108 बेलपत्र लेकर उन बेलपत्रों पर श्वेत चंदन से राम लिखना चाहिए और प्रत्येक बार शिव जी को अर्पित करते समय आप ओम नमः शिवाय अवश्य बोलिए और आखिरी में आप भगवान शिव से शीघ्र विवाह की कामना कीजिए। ऐसा करने से आपके विवाह में आ रही अड़चने तो दूर होंगी ही होंगी, साथ ही साथ शीघ्र विवाह के योग भी बनेंगे। आइए जानते हैं दूसरे उपाय के बारे में। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है अथवा स्वस्थ नहीं है तो ऐसे व्यक्ति को 108 बेलपत्र लेना चाहिए और उन बेलपत्रों के साथ आपको एक कटोरी में गंगा जल लेना चाहिए और साथ में सफ़ेद चंदन और थोड़ा सा इत्र उसमें मिला देना चाहिए और प्रत्येक बार 108 बेलपत्रों को एक एक करके उसमें डुबाकर शिव जी को अर्पित करना चाहिए। साथ ही साथ आप महामृत्युंजय मंत्र भी जाप करें। इससे आप गंभीर बीमारियों से तो निजात पाएंगे ही पाएंगे और साथ ही शीघ्र आप स्वस्थ होते चले जाएंगे। आइए जानते हैं तीसरे उपाय के बारे में। दोस्तों, यदि आप धन की समस्या से पीड़ित हैं और आपको मनोवांछित धन की प्राप्ति नहीं हो रही है तो आप शिव जी का चीनी से अभिषेक अवश्य करें। ऐसा करने से आपको धन की प्राप्ति होने लगेगी। आइए जानते हैं चौथे उपाय के बारे में।
दोस्तों, चौथे उपाय के अनुसार यदि आप किसी भी प्रकार से मानसिक रूप से परेशान रहते हैं और आपको किसी प्रकार की चिंताओं ने घेर रखा है तो आप सावन के सोमवार में भगवान शिव को भभूति चढ़ाएं और उस भभूति से थोड़ा सा तिलक लेकर अपने मस्तक पर भी लगाएं। आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी मानसिक चिंताएं दूर होती जा रही हैं और किसी भी प्रकार की परेशानियां यदि हैं तो वो समाप्त होने लगती हैं। दोस्तों, यदि आपको मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति चाहिए तो आप शिव जी का गन्ने के रस से अभिषेक अवश्य करें। ऐसा करने से आपको समाज में मान सम्मान प्राप्त होने लगेगा। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आप सभी को आज की सभी जानकारियाँ बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। एक बार फिर आप सभी को सावन की हार्दिक शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय।